तो चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं खबरों में आगे। लखनऊ से बड़ी खबर आपको बता दें, संविधान के 75 साल पूरे होने पर कार्यक्रम का आयोजन देखने को मिलेगा। संविधान दिवस के अवसर पर विशेष कार्यक्रम रखा गया। संविधान की उद्देशिका का पाठन कार्यक्रम है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ कार्यक्रम में शामिल होंगे। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, संविधान के 75 साल पूरे होने पर कार्यक्रम का आयोजन है और आज से 75 साल पहले भारत का संविधान दुनिया का सबसे बड़ा लिखित और जीवंत दस्तावेज, जिसकी उपाधि भारत के संविधान को प्राप्त है। आज संविधान दिवस है और आज ही के दिन हमारा संविधान बनकर तैयार हुआ था, जिसे अपनाया गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को और लागू किया गया था 26 जनवरी को। तो आज 26 नवंबर है, संविधान दिवस को लेकर आज कार्यक्रम उत्तर प्रदेश में भी देखने को मिलेगा। ज्यादा जानकारी के साथ लखनऊ से हमारे संवाददाता अवनीश हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अवनीश से जान लेते हैं कि किस तरीके का कार्यक्रम। तो अवनीश, आज संविधान दिवस को लेकर किस तरीके का कार्यक्रम उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेगा?
बिल्कुल, देखिए आज करीब साढ़े नौ बजे का वक्त होगा जब लोक भवन में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पहुंचेंगे।
जी।
वहां पर वो संविधान दिवस पर जो कार्यक्रम आयोजित हो रहा है उसमें वह शामिल होंगे। तो संविधान को लेकर क्या कुछ चल रहा है, क्या कुछ इसके मायने हैं, उसको बताते हुए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ दिखाई देंगे। और वहां पे दोनों डिप्टी सीएम भी मौजूद होंगे, वहां पे वरिष्ठ मंत्री सुरेश खन्ना भी मौजूद होंगे और उनकी मौजूदगी में तमाम लोग जो वहां पहुंचेंगे उनको बताया जाएगा कि संविधान के क्या मायने हैं। क्योंकि इधर अगर देखा जाए तो संविधान राजनीति का मुख्य मुद्दा रहा है।
बिल्कुल।
राहुल गांधी लगातार संविधान की प्रतियां लेकर अपने जनसभाओं में रहे हैं, वह लगातार भाजपा सरकार पर हमला बोलते रहे हैं।
हम्म।
अब कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज उसका जवाब देते हुए भी नजर आएंगे। तो ये संविधान दिवस पर जो कार्यक्रम है वो दिल्ली से लेकर लखनऊ और देश के अन्य राज्यों में भी देखने को मिलेगा। और लखनऊ में इसका खास आयोजन किया गया है जब साढ़े नौ बजे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ लोक भवन पहुंचेंगे और वहां सभागार में वो संविधान दिवस पर लोगों को संबोधित करते हुए दिखाई देंगे।
बिल्कुल अवनीश, एक बड़ा महत्वपूर्ण बिंदु जिसका जिक्र आपने किया कि विपक्ष की तरफ से संविधान की दुहाई दी गई। अभी बीते समय में इलेक्शन हमने देखे, चाहे बात उसमें झारखंड की हो, महाराष्ट्र की हो, उत्तर प्रदेश उपचुनाव की हो, राहुल गांधी ने और विपक्ष ने, समूचे विपक्ष की अगर बात कर लें, इंडी गठबंधन ने संविधान को लेकर एक बहुत बड़ा मुद्दा बनाया। अब ऐसे में आज संविधान दिवस है, ऐसे में भारतीय जनता पार्टी की तरफ से एक बहुत बड़े स्तर पर संविधान दिवस को लेकर कार्यक्रमों का आयोजन, एक तरह से एक इस तरीके का संदेश भी जनता में देना है कि संविधान पूरे तरीके से सिक्योर है, संविधान को किस तरीके से सिक्योर करना है और किस तरीके से संविधान की तर्ज पर हमें चलना है, हमें अच्छे से आता है।
जी बिल्कुल बसंत, एक तस्वीर याद होगा जब लोकसभा के चुनाव में राहुल गांधी जिस भी मंच पे जाते थे वह लाल रंग की डायरी अपने पास रखते थे, वो संविधान की प्रतियां थी।
बिल्कुल, हाँ।
तो वह दिखाते थे कि किस तरीके से संविधान का उल्लंघन भारतीय जनता पार्टी की सरकार कर रही है। वो लगातार ये आरोप लगाते रहे कि इसमें छेड़छाड़ भी किया जा रहा है जिसका नुकसान आम जनता को होगा। उधर भारतीय जनता पार्टी भी अपनी तरफ से सफाई देती हुई नजर आए कि संविधान में किसी प्रकार का छेड़छाड़ नहीं है या भ्रामक खबरें हैं। आज चूंकि संविधान दिवस है तो कांग्रेस की तरफ से भी संविधान बचाओ अभियान की शुरुआत आज की जा रही है। राहुल गांधी उस पर चर्चा कर सकते हैं और इसी के तहत आज दिल्ली से लेकर लखनऊ तक संविधान पर जब भारतीय जनता पार्टी के
बिल्कुल, तो संविधान के 75 साल पूरे होने को लेकर ये कार्यक्रम का आयोजन देखने को मिला। बहुत बहुत शुक्रिया अवनीश, आप जुड़े, महत्वपूर्ण जानकारी साझा आपने की, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।